हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से आने वाली नई भर्तियों का इंतजार कर रहे सभी कैंडिडेट के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इंडिया पोस्ट ऑफिस की तरफ से एक नया notification आ चुका है ग्रुप सी के पदों पर, जहां पर आपको आवेदन करने के लिए ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा, जिसकी आखिरी डेट 23 जुलाई 2024 रखी गई है। यानी कि आने वाली 23 जुलाई तक सभी 10वीं पास वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और बिना किसी एग्जाम के ट्रेड टेस्ट और बाकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है उसके बेसिस पे सिलेक्शन पाके इंडिया पोस्ट ऑफिस को ज्वाइन कर सकते हैं और परमानेंट सेंट्रल लेवल की government job पा सकते हैं। इसके अंदर जो सैलरी है काफ़ी अच्छी रहती है, आपको यहाँ पर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक की सैलरी देखने को मिल जाती है। प्लस यहाँ पे आपको चार हज़ार दो सौ से भी ज़्यादा जीपी यानी कि ग्रेड पे भी देखने को मिल जाता है। इसके लिए आप लोग ऑल इंडिया लेवल से आवेदन कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों आवेदन कर सकते हैं। इस वीडियो को हम तीन स्टेप पे फिनिश करेंगे। पहले स्टेप के अंदर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देंगे, सेकंड स्टेप के अंदर notification और फाइनल और थर्ड स्टेप के अंदर आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे सबमिट करना होगा इसके बारे में जानकारी देंगे। वीडियो पसंद आती है लाइक कर दीजिएगा और आगे आने वाली इंडिया पोस्ट ऑफिस से जुड़ी पल पल की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल notification को जरूर ऑन करिएगा। दोस्तों आपको बता दें वैकेंसी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ग्रुप सी के पदों पर वैकेंसी है। 18 से लेकर के 32 साल तक के कैंडिडेट यहां पर आवेदन कर सकते हैं। एक बार आवेदन जरूर करिएगा क्योंकि एप्लीकेशन फीस एकदम ना के बराबर है और कोई एग्जाम भी आपका नहीं होना है। आइए चलते हैं आज के अपने main topic official website plus notification पर। तो दोस्तों आपको आवेदन करने का, notification डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। इसके अलावा आपको एक काम करना है, यहाँ पर ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप का बटन है, एक बार आपको व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना है ताकि इन फ्यूचर जितने भी अपडेट्स आए उनका notification आपको सबसे पहले देखने को मिल जाए। इस वैकेंसी के अंदर नंबर ऑफ पोस्ट वेरियस है, जहां पे आपको एससीडी के पदों पर भर्तियों के notification देखने को मिलने वाले हैं। कम से कम आपकी उम्र 18 साल होनी चाहिए और अधिक से अधिक सैंतीस साल तक के, सॉरी 27 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। लेकिन पीडब्ल्यूडी के अंदर जो छूट है 10 साल की, उसको ऐड करके 37 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो, जनरल हो, ओबीसी हो, एससी, एसटी, पीएच या फिर महिला कैटेगरी के उम्मीदवार बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाएंगे। ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे department of India post office ही रहेगा। इसके बाद है वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि आप लोग कौन-कौन सी जगहों से आवेदन कर सकते हैं। तो ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिल जाती है, आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे सभी राज्यों के नाम दिए गए हैं, इन, इन राज्यों में से किसी भी राज्य से आप लोग अप्लीकेबल हैं यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद देखिए सैलरी की बात करते हैं। ग्रेड पे आपका एक्स्ट्रा रहेगा, लेकिन जो आपकी बेसिक सैलरी होगी वो स्टार्टिंग उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक notification में मेंशन किया गया है। इसके बाद क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास यानी कि मैट्रिकुलेशन पास वाले कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। कैसे आपको आवेदन करना उसकी process है, और यहाँ पे ध्यान रखिएगा आने वाली 23 जुलाई 2024 तक आप लोग आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन है वो ट्रेड टेस्ट विदाउट एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जाम के बेसिस पे होना है। इससे जस्ट नीचे आएंगे, इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा जहां पे आपको डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म और डाउनलोड notification का ऑप्शन मिलता है। आपको एक बार डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म की बटन पे क्लिक करना है और अपने notification को पीडीएफ की सहायता से ओपन कर लेना है। यहाँ देख सकते हैं आपको 3 यानी थर्ड जून 2024 का notification मिलेगा। हाल ही का notification है, government of India, ministry of communication, department of post और एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन की तरफ से notification है। पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है जहां पे हमने आपको ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से इस वैकेंसी की बेसिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी है। अभी हम आ चुके हैं दूसरे स्टेप पे जहां पे आपको notification ओपन करके सारी चीजें दिखाएंगे और थर्ड स्टेप के अंदर आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे सबमिट करना उसके बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ordinary grade department of post level 2 में आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ और यहाँ पे आपको ग्रेड पे भी मिलने वाला है। इसके बाद यहाँ पे और आप लोग नीचे आ जाएंगे तो आपको वैकेंसी की कंप्लीट डिटेल मिल जाती है। जैसे कि यहाँ पे क्लासिफिकेशन के अंदर ग्रुप सी की वैकेंसी है, लेवल 2 के अंदर आपकी सैलरी रहेगी। इसके अलावा आपका जो यहाँ पे एज है वो यहाँ पे दिया गया है। साथ ही साथ अगर आप क्वालिफिकेशन पे फोकस करेंगे तो फोर्थ नंबर पे दिया गया है पास इन टेंथ स्टैंडर्ड, यानी कि आप लोग कक्षा 10वीं पास है तो यहाँ पे आप लोग एलिजिबल होने वाले हैं। इसके बाद आ जाते हैं हम थर्ड स्टेप पे जहाँ पे आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे और कहाँ मिलेगा। देखिए ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपका notification के साथ ही अटैच है, तो चाहे आप डाउनलोड notification या डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म की बटन पे क्लिक करें आपको यही फॉर्म देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं नेम इन ब्लॉक लेटर यानी कि अपना नाम, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ और बाकी सारी चीज़ें जो मांगी गई हैं आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। बाकी चीज़ों के लिए आपको इस notification को डाउनलोड करना चाहिए। डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप लोग गूगल पे जाके Nokari Khabar डॉट कॉम टाइप करेंगे आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी और लेटेस्ट जॉब के सेक्शन के अंदर आपको हमारी ये वैकेंसी भी मिल जाएगी, या तो होम पेज पे ही स्क्रॉल करने पर आपको वैकेंसियों की पूरी डिटेल मिल जाती है। उम्मीद करता हूँ जो भी जानकारी आपको दी गई होगी वो समझ में आ गई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का।